फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार आपका cookingforyou channel में। तो आज की रेसिपी को शुरू करते हैं। आज हम बनाने वाले हैं bettycrocker का Pancake मिक्स, जो कि बच्चों का बहुत ही फेवरेट नाश्ता होता है। तो चलिए देखते हैं इसमें हम क्या ऐड करेंगे और इसे कैसे बनाएंगे। यहाँ पे मैंने एक कप मिल्क लिया है, रूम टेम्परेचर पे ये मिल्क है। एक मेज़रिंग कप लिया है, इसी से हम मिक्स करेंगे और नाप के बनाएंगे कि हमें कितना यूज़ करना है। थोड़ा सा मैंने बटर लिया है और हनी लिया है, ये डाबर हनी है। आप चाहे तो हनी के जगह गार्निशिंग के लिए हर्शीज़ चॉकलेट सिरप भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम Pancake मिक्स को एक मिक्सिंग बाउल में मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने मिक्सिंग बाउल लिया है। अब जो ये मेज़रिंग कप है उससे मैं इसमें one and half cup Pancake mix add करूँगी। आप चाहें तो अमाउंट ज़्यादा या कम कर सकते हैं, पर दो लोगों के लिए चार या पाँच अगर आपको pancakes बनाने हैं तो इतना एनफ है। तो थोड़ा सा मैं और ले ले लूँगी। ये डेढ़ सौ ग्राम है और दोबारा जो मैं ले रही हूँ ये फिफ्टी ग्राम्स हैं ऑलमोस्ट। तो इसमें अब हम मिल्क यूज़ करेंगे इसे मिक्स करने के लिए। तो थोड़ा-थोड़ा करके हम इसे मिक्स करेंगे। दूध की जगह आप चाहें तो फ्रेंड्स पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये टोटली आप पे डिपेंड करता है कि आप दूध मिक्स करते हैं या पानी मिक्स करते हैं। तो एकदम से एक बार हमें नहीं डालना है, हमें इसे ग्रेजुअली मिक्स करना है। बिल्कुल धीरे-धीरे हम इसमें ऐड करेंगे और एक स्मूथ बैटर बना लेंगे। तो देखिए थोड़ा इस तरीके से इसे आप ऐड करते जाइए और मिलाते जाइए। धीरे-धीरे हम इसे मिलाएंगे। बैटर थिक होना चाहिए फ्रेंड्स, ये ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए। अदरवाइज़ क्या होगा कि जब हम इसे बनाएंगे तो ये बहुत बड़ी शेप में बन जाएगा। तो विदाउट एनी लम्प्स मैंने अपने बैटर को मिक्स कर लिया है कुछ इस तरीके से। और फटाफट से हम एक पैन चढ़ाएंगे गैस पे, फ्राइंग पैन। तो let's take a non stick pan, because pancake है तो हम इसे पैन में ही बनाएंगे। तो पैन को मैंने चढ़ा दिया है, ये हीट हो गया है। तो अब मैं हम इसमें थोड़ा सा बिल्कुल लिटिल बिट बटर है वो ग्रीस कर लेंगे। ज़्यादा बटर नहीं लगाएं फ्रेंड्स, ज़्यादा लगाएंगे तो फिर हमारी Pancake जो है वो शेप में नहीं बनेगी। तो हमें बिल्कुल थोड़ा सा ऐड करना है।
और जिस कप से मैंने Pancake के मिक्सचर को नापा था, उससे जस्ट एक साइज़ छोटा जो होता है, वो मेज़रिंग कप मैंने लिया है। ये ऑलमोस्ट पचास से सौ एमएल का मिक्सिंग कप है, उससे मैं मिला रही हूँ ताकि परफेक्ट एक शेप मैं दे पाऊँ इसे। तो इससे करके हम एक एक करके Pancake मिक्स का बैटर पैन में डालते जाएँगे कुछ इस तरीके से। गैस को हमें मीडियम पे रखना है और इसे अब हम सीखने देंगे। पाँच मिनट के बाद हम इसे देखेंगे, इसमें छोटे छोटे से होल्स आ गए हैं फ्रेंड्स। और अब हम इसे फ्लिप करेंगे जब ये ऊपर से पूरी तरह से सूख जाएँगे। ऊपर गीला नहीं होना चाहिए, ध्यान रहें जब आप इसे फ्लिप करें तो ऊपर गीला नहीं होना चाहिए। Let them dry on top and छोटी छोटी होल्स होनी चाहिए। तो देखिए बहुत ही सुंदर सा कलर आया है, मैंने इसे फ्लिप कर दिया है। दूसरे साइड से भी एक या दो मिनट हम इसे सीखने देंगे। ये बहुत ही इजी और सिंपल नाश्ता है फ्रेंड्स। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, मैं ऐसे ही इजी और सिंपल रेसिपीज़ लेके आती रहती हूँ। तो सेम प्रोसेस है फ्रेंड्स, मैं मैंने ग्रीस कर लिया है पैन को। अब हम उसी प्रोसेस से दूसरी Pancake बनाएंगे। ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट वेजिटेरियन Pancake है जो हम इंस्टेंट बनाते हैं। ये देखिए इसमें छोटे छोटे से छेद आ रहे हैं। जब ये ऊपर से पूरी तरह से ड्राई हो जाएंगे तो हम इसे भी फ्लिप कर देंगे। तो इसी प्रोसेस को रिपीट करके आप सारे pancakes बना लें। यहाँ मैंने जो बैटर लिया था उसे पाँच pancakes बने हैं। वैसे तो तेईस चौबीस pancakes इस पर लिखा हुआ है जो है, बट पाँच ही बनाया है मैंने अभी फ़िलहाल। अब हम इसमें थोड़ी सी बटर को चिकना करने के लिए थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे। आप चाहें तो ना लगाएं, थोड़ा सूखा सूखा सा लग रहा था तो मैंने इसमें बटर ग्रीस कर दिया है हल्के हल्के से। बहुत ही फटाफट से बहुत ही इंस्टेंट बन जाता है। बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में बच्चों का कुछ मीठा खाने का मन हो तो आप ये बना सकते हैं। और अब एंड में हम क्या करेंगे, इसे हनी से गार्निश करेंगे थोड़ा सा हल्की सी मिठास के लिए। थोड़ा सा मैंने बटर और ऐड किया है, आप चाहें तो करें या इसे स्किप कर सकते हैं। आप चाहें तो हनी की जगह पे हर्शीज सिरप भी यूज़ कर सकते हैं या बच्चों के फेवरेट फ्रूट्स कट करके उस पर डाल सकते हैं। तो ये Pancakes रेडी हैं। आप इसे हनी और बटर के साथ इंजॉय करें फ्रेंड्स। और मेरी इंस्टेंट रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, share करें, सपोर्ट करें। तो मिलते हैं फिर नई रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में फ्रेंड्स। तब तक के लिए take care and do subscribe my channel. Thank you for watching.